सर्फ फरुखाबाद की विधान सवा का क्या दौर रहा और कैसे बनी और क्या इसकी मत्तर ही फरुखाबाद जिले में आजादी के बाद 1902 में पहला चुना हुआ जिसमें अवदेश चंसिंग विधायक चुने गए हाला ते थे कि पहले बैल गारियों से चुना होता था यहा यहां बैल गारियों से चुना हुआ फिर दुबारा उनी सो सब्तावन में चुना हुआ है उसमें जो है अब्देश चेर्ण सिंग फिर भी जही हुए है और उसमें टेक्टर से प्रिचार होने लगा इसके बाद में तिर राम केशन जी बने विधायक फिर दो बार लगाता महरम सिंग रहे सबसे ज्यादा दवदवा कांग्रेश कर रहा का ब्रह्मदत दुवेदी ने यहां भाजपा का पर्चम लहराया उसके बाद से यहां भाजपा लगातार विजय होती रही है बीच में एक बार यहां सपा का कप जा रहा केबल दो दिन के लिए सदर सीट पे और इसके बाद फिर मेजर सुन के अनाम ब्रह्मदत दुवेदी की पतनी फिर बिधायक बनी और लगातार इस बिदान सवाचेत्र पे अब भी भाजपा का कप जा है हुआ है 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 जुक्त आइस बिदान से बाज चल लाइन है फरिकवाई सदर सीट से उनिस सव बावन से लेके अब तक जो है आपने बड़ी-बड़ी कवरिच की है तो क्या आपको तब से अब तक आंतर आया है समय जो चुनाओ थे वो राजनेतिक द्रस्ति से जो है वो लोग परिपक हुआ करते थे और उनके में राजनेतिक महत्तवा कांच्छाएं रहती थे लेकिन आज जो है वो ये ट्रेंड बदल गया चेंज हो गया है अब लोग जो है वो राजनीत नहीं वल्कि धर्म संप्रताय के आधार पर राजनीत कर दिये हैं पहले लोग जो है वो लोगों की यह सोच थी कि लोगों को जो है वो किस तरीके से अपने जिले का उत्थान किया जाए अपने जिले का कैसे विकास किया जाए अब वो विकास की जो है वो द्रस्तियों की समाप्त हो गई है अब केवल अपनी स्वयम की कैसे उत्थान हो कैसे उसको आगे बढ़ाया जाए इस पर ध्यान के इन्देद हो गया है फरकाबाद में अभी तक क्या विकास हुआ है उन्निस वर आजादी बात से दीखे जहां तक फरकाबाद के चुनाओ की आप बात करें तो यहां बड़े बड़े नेता चुनाओ लड़े जैसे खुर्सी आ्लम सहाब सलमान खुर्सी सहाब इन लोगों ने चुनाओ लड़ा लेकिन फरकाबाद के लिए उन्हों कोई किसी तरिया क्या कोई विकास कारें नहीं किये केवन खुर्सी आलम खाब उनके समय में जो यह था कि उन्होंने काइम गंज में एक मिल का लगवाया और वहां पर सुगर मिल की स्थापना कराई लेकिन इसके अलावा किसी भी राजनेतिक दल के किसी भी नेतांग है फरुखाबाद के विकास के लिए कोई तबज्यो नहीं थी अचुता रावी तक फरुखाबाद बिलकुल अचुता विकास कोई सो दूर है काई अचुता लेता लेकिन अचुता बड़। आप में बहुत चूंकाने वाला है यहां से सबसे पहले यहां तक मुझे यार करता है यह चूप भी हो सकती है यहां से सबसे पहले विधायग बने अब्देश चंद सिंग पूर सांसर चंद हुशं सिंग अनुवा होकर विधासरी दूसरे विधायग बने राम कुष्म सारसुष और तीसरे विधायग बने द्यारहम्जी साक्री ठीक है इसके बाद सिलसला चलता रहा मालूम है आपको इतने आप नए भी नहीं है पुराने नहीं है तितने नए भी नहीं है एक दौर ऐसा चला कि फर्वाद में पंदे पिमर पर सास्तिवारी और रमधत वेदी का संखस चलता रहा एक चुनाओ वो जीते थे एक चुनाओ प्रमधत जीते थे और इस तरीके सी यह चलता रहा बात में एक ऐसा दोर आया कि लगातार चार बार ब्रमधत दुवेदी चुनाओ जीते रहे जब तक उनकी मरत नहीं होगे उनकी मरत के बाद उनके इस्थान पर उनकी पतनी प्रभाद वेदी विधाये खुन और मंत्री हो इस चुनाओ में एक बहुत महत मौलvात मैं कहना चाहूँगा क्योंकि मैं उससे बेट को उटसे जुडाँगा हूं आइस चुनाओ में समाचबावी पार्टी के कंटिगेट थे स्ववीषी लाल बाहर ब्रसागे लाल बाहर ब्रसागे के उसमय में ये खा जाता है कि एक बे ब्राम्हत रुही थे आपको आस्चर होगा कि लाल वाहलुस साके के इलेक्शन एजेंट पंडिस सपीस प्रकारदी जित थे और उस बार उस चुनाओं में प्रुहद्वेदी जीती ही तो जरूर लेकिन लाल वाहलुस साके को साड़े बाओं नहीं जाना हो जिए इ यह उसके बात फिर विचे सिंग की इंट्रि हुईँ पहले विजे सिंग निर्दली विधायक हुए वी गौश्बेस समय दोबारा चुनाओं का मौका है iba Ot तो मैं उस समय समाजबादी पार्टी का जेला देख्षता और बिजे सिंह ने दली बिधायक होते हुए भी सपा का समर्थन करते थे तो मैंने जू अपनी रिपोर्ट भेडी अजी यानtha कुण भिवर्टी हुए גם जोरांदी जिरोव्स समय बालादी सिंह मिर्डी उराव में यिए भी नहीं ma टborg क्राट of कि रेख्षते रिते रहे प्ताव आर जोचे को फाल, अजिब को पमिवेंगा है। अवेंगा है। अरुष्माद्लेश पर नष्माद्दी इस्तवी दोपन प्रश्स यहा है। उर्ष्माद्माद्ध अप्रोल्ड़ा नहीं कि अप्रूदा बार भुकामा टिए आएगरां आएटिए ऑना एजेएखिएए जो सब्सेया कि आएगर को अ कंप झाल झाल